हेलो बच्चों, आज हम LAHSA KI AUR पाठ का उद्देश्य और इसके जो प्रश्न उत्तर हैं उनका वर्णन करेंगे। तो सबसे पहले हम पाठ का उद्देश्य देख लेते हैं। LAHSA KI AUR पाठ एक यात्रा वृत्त है, यानी किसी यात्रा का वर्णन है। इसमें राहुल सांकृत्यायन ने तिब्बत यात्रा का बहुत ही सुंदर शब्दों में वर्णन किया है। और इसकी खास बात यह है कि लेखक ने यह यात्रा नियम के अनुसार नहीं की, बल्कि छद्म वेश में की है, यानी छुप करके की है, क्योंकि उस समय भारतीयों को तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं थी। इस यात्रा वृत्त के लेखन का प्रमुख उद्देश्य यह है कि तिब्बत के लोगों का जीवन कैसे जीते थे यह बताया जाए। साथ ही तिब्बत एक पहाड़ी क्षेत्र है, वहाँ की प्राकृतिक छटा को दर्शाना लेखक के लिए मुख्य बात थी। इसका पहला प्रश्न है कि पठित पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए कि भारतीय महिलाओं की अपेक्षा तिब्बती महिलाओं की स्थिति अधिक सुरक्षित है। उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे कि भारत में महिलाओं को पुरुष से पर्दा करना पड़ता है, जबकि तिब्बत में कोई ऐसी प्रथा नहीं है। भारत में महिलाएँ अपरिचित व्यक्ति को घर में नहीं घुसने देती, उनके घर के अंदर तक जाना तो और भी कठिन है। इसका कारण यह है कि वे असुरक्षित अनुभव करती हैं। तिब्बती महिलाएँ ना तो पर्दा करती हैं और ना ही किसी अपरिचित से भयभीत ही होती हैं, अपितु वे अपरिचितों पर सहज विश्वास करके उनका स्वागत करती हैं और मुसीबत में अपनी सुरक्षा स्वयं कर लेती हैं। सेकंड हमारा क्वेश्चन आता है कि उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था। उस समय जब लेखक ने तिब्बत की यात्रा की थी तब वहाँ हथियार रखने का कानून न होने के कारण लोग लाठियों की तरह पिस्तौल और बंदूक उठाए फिरते थे। उस समय एकांत मार्ग पर चलते समय डाकुओं का भय सदा बना रहता था कि कहीं कोई डाकू उनका खून ना कर डाले। कहने का भाव यह है कि यात्रा करने वालों को हमेशा लूटपाट और हत्या का भय बना रहता था। उसके बाद क्वेश्चन आ जाता है कि लेखक लंकोर के मार्ग में अपने साथियों से किस प्रकार पिछड़ गया था। तो सही जवाब है, लेखक के अपने साथियों से पिछड़ने के दो कारण थे। पहला क्या कारण था कि उसका घोड़ा बहुत धीमी चाल से चल रहा था। दूसरा कारण था कि लेखक रास्ता भूल गया था। उसे एक डेढ़ मील चलने पर पता चला कि वह गलत रास्ते पर जा रहा है। वहाँ से लौटने में भी उसे देरी हो गई थी।
प्रश्न आता है कि लेखक ने शेखर विहार में सुमति को उनके यजमानों के पास जाने से रोका, परंतु दूसरी बार रोकने का प्रयास नहीं किया। क्यों नहीं किया? इस प्रकार से है उत्तर कि शेखर विहार में लेखक का मित्र सुमति अपने यजमानों को जो आसपास के गाँव में रहते थे उनसे मिलना चाहता था। लेखक ने उसे इसलिए रोका क्योंकि वह यजमानों से मिलने में कई दिन लगा देता और यात्रा में और भी देरी हो जाती। दूसरी बार लेखक ने सुमति को नहीं रोका। क्यों नहीं रोका? क्योंकि लेखक मंदिर में रखी हुई हस्तलिखित कंजुर की पोथियों को पढ़ना चाहता था। कंजुर क्या है? बुद्ध के अनुवाद, बुद्ध वचन के अनुवाद की जो पोथियाँ थी लेखक उन्हें पढ़ना चाहता था। उसके जाने पर उसे पोथी पढ़ने का अधिक समय मिल जाता, इसलिए उसने अब की बार सुमति को नहीं रोका। प्रश्न आ जाता है कि अपनी यात्रा के दौरान लेखक को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? इसका उत्तर लिखेंगे कि लेखक को पहाड़ों पर पैदल चलना पड़ा था। इसके साथ ही लेखक को अपना सामान भी स्वयं उठाना पड़ा था। दूसरी सबसे बड़ी कठिनाई थी कि वह साधारण यात्री के वेश में नहीं था। उसने भिखमंगे का रूप धारण करके यात्रा की थी और तिब्बत में भिखमंगों के प्रति आदर का भाव नहीं रखा जाता, इसलिए लेखक को कदम कदम पर संदेह की दृष्टि से देखा जाता था। रास्ते में उसे भरिया भी नहीं मिला, भरिया यानी भार ढोने वाला, और यात्रा में कठिनाई का सामना करना पड़ा। एक स्थान पर जब लेखक ने भार उठाने और सवार होने के लिए घोड़ा लिया तो वह बहुत धीमी गति से चला। फलस्वरूप वह अपने साथियों से पिछड़ गया और मार्ग जो था वो बहुत ही एकांत था, निर्जन था, लोग उसमें थे नहीं, तो वहाँ पर डाकुओं के द्वारा हत्या और लूटपाट का भय भी उसे लगा और उसके मन में जो भय था वह भी बना हुआ था। काफ़ी सारी उसकी जो कठिनाइयाँ थी उसे सामने आई। आज के हमारे प्रश्नोत्तर बस यहीं तक हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में हिंदी के लिए। Thank you for watching. अगर आपको इनके प्रश्नोत्तर की कोई भी गाइड बुक या बुक्स खरीदनी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेलर का नंबर दिया है, आप उनसे कांटेक्ट करके परचेज कर सकते हो। काफ़ी स्टूडेंट्स का मुझ पर क्वेश्चंस आए थे कमेंट सेक्शन में कि भाई आप हमें बुक का नाम बताइए, तो मैंने आपको सेलर का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वहाँ से आप बुक परचेज कर सकते हो। Thank you for watching.